Hello friends, welcome to target in goal. Friends, हम इसमें lucent डिस्कस करने वाले हैं और इसमें से सबसे पहले हम इतिहास पढ़ेंगे। इतिहास जो कि आप जानते हैं कि भारतीय इतिहास को मुख्यतः तीन भागों में पढ़ा जाता है, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक। तो इसमें से हम पहले प्राचीन इतिहास पढ़ेंगे। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को अगर आपको लगे कि आवाज़ धीमी है, मतलब इसकी गति अगर स्लो है, तो आप इसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। lucent याद नहीं होती जल्दी क्योंकि इसमें फैक्ट्स रहते हैं, इसलिए इसको आप बार-बार सुने और जब आप कुछ काम भी कर रहे हो साधारण, तब भी आप इसको आसानी से सुन सकते हैं और इसको आप याद कर सकते हैं। वनडे एग्जाम्स के लिए तो lucent ही बहुत होती है जीएस के लिए, और बाकी एग्जाम्स के भी लगभग 50 से 60% काम ये पूरा करती है। तो प्राचीन इतिहास में हम प्राचीन भारत के जो स्रोत हैं, इतिहास जानने के जो स्रोत हैं, वहाँ से लेके राजपूत वंश का जो शासन रहा उस समय तक का इतिहास प्राचीन भारत के इतिहास में हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला टॉपिक है इतिहास, और इतिहास का पहला जो है भारत का इतिहास। उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में समुद्र तक फैला यह उपमहाद्वीप भारतवर्ष के नाम से ज्ञात है, जिसे महाकाव्य तथा पुराणों में भारतवर्ष अर्थात भरतों का देश, भरतों का देश मतलब कि भारत जो कुनबा था, भरत नाम का एक कुनबा था, उनका देश, भरतों का देश तथा यहाँ के निवासियों को भारतीय अर्थात भरत की संतान कहा गया है। भरत एक प्राचीन कबीला या कुनबा था और प्राचीन काल में भारत को ही जम्बू द्वीप के नाम से भी जाना जाता था। जम्बू का मतलब है, मतलब है क्या? जामुन। जामुन, जामुन के पेड़ चूंकि यहाँ पर पाए जाते थे, इसलिए इसका नाम जम्बू द्वीप भी रखा गया था। प्राचीन ईरानी इसे सिंधु नदी के नाम से जोड़ते थे, जिसे वे सिंधु न कहकर हिंदू कहते थे। मतलब ये कि जो ईरानी लोग थे वो सा का जो उच्चारण था वो हा करते थे, इसलिए वो सिंधु को क्या कहते थे? हिंदू कहते थे। यही नाम फिर पूरे पश्चिम में फैल गया और पूरे देश को इसी एक नदी के नाम से जाना जाने लगा। यूनानी इसे इंदे, मतलब किसको इंदे? वो जो नदी है सिंधु, उसको क्या कहते थे? इंदे। और अरब इसे हिंद, अरब को हम जान गए यानी ईरानी। तो अरब जब भी आए इसका मतलब क्या? ईरानी, जो ईरान देश है उसी को हम अरब क्षेत्र कहते थे और उसी को अरबी लोग कहे या फिर अरब क्षेत्र कहलाया। मध्यकाल में इसे मतलब कि अपने इस देश को हिंदुस्तान कहा जाने लगा। तो हिंदुस्तान जो है वो हिंदू शब्द से बना है और हिंदू शब्द कैसा है? फारसी शब्द है, ना कि ये हिंदी शब्द है। तो हिंदू कभी अगर पूछा जाता है कि हिंदू शब्द कैसा है या किस भाषा से है, तो वो फारसी है। यूनानी भाषा में इसे इंदे कहा गया है, तो यूनान, यूनानी भाषा के इंदे के आधार पर अंग्रेज इसे इंडिया कहने लगे। पारा बदलते बिंद की पर्वत श्रृंखला देश को उत्तर, देखिए अब ये जो पर्वत है विंध्य, तो विंध्य पर्वत इसको उत्तर और दक्षिण दो भागों में बांट देता है। उत्तर में इंडो यूरोपीय परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं और दक्षिण में द्रविड़ भाषाएं बोली जाती हैं। अब देखिए इंडो, यहाँ पर इंडो यूरोपीय मतलब इंडिया और यूरोप की मिश्रण से जो भाषाएं पनपी वो उत्तर में बोली जाती हैं। किसके उत्तर में? जो अपना विंध्य क्षेत्र है, विंध्य पर्वत है, विंध्य के उत्तर में, और विंध्य का जो पर्वत है वो मध्य प्रदेश से होके गुजरता है, तो इसके उत्तर में इंडो यूरोपियन भाषाएं बोली जाती हैं और दक्षिण में द्रविड़ परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं, या फिर उन लोगों की बहुलता है जो इन भाषाओं का प्रयोग करते हैं। नोट, भारत की जनसंख्या का निर्माण जिन प्रमुख नस्लों के लोगों के मिश्रण से हुआ है वे इस प्रकार से हैं: प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, पैलियो मेडिटेरेनियन, काकेसाइड, नेग्रोइड और मंगोलाइड। तो ये इन प्रजातियों के मिश्रण से भारत की पूरे नस्लें बनी हैं। अब ये प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड है, तो मतलब ये जो दक्षिण भारत के लोग हैं, कुछ जैसे अंडमान निकोबार में जो लोग रहते हैं वो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड है। और इसमें से पैलियो मेडिटेरेनियन सी, तो मेडिटेरेनियन जो सी है उस तरफ के जो लोग हैं उनकी जो नस्ल है जो भारत में आई उसको ये कहते हैं काकेसाइड। जो कॉकेसस पर्वत है, कॉकेसस पर्वत जो कि यूरोप और एशिया दोनों के मध्य में एक रेंज पाई जाती है कॉकेसाइड, ये कॉकेसस पर्वत, वहाँ से निग्रोइड और मंगोलाइड। तो मंगोलाइड ये लोग जो हैं जो कि मंगोल क्षेत्र से जो बिलोंग करते हैं, जो कि ये जो अपना चाइना और अपना इंडिया का बॉर्डर है इस क्षेत्र में मंगोलाइड पाए जाते हैं। खैर इसका हम बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं लेंगे फ्रेंड्स, नहीं तो ज़्यादा लेंदी होगा। भारतीय इतिहास का अध्ययन की सुविधा के लिए तीन भागों में बांटा गया। देखिए वही प्राचीन का भारत, मध्यकालीन और आधुनिक भारत। सबसे पहले इतिहास को तीनों भागों में बांटने का श्रेय जर्मन इतिहासकार क्रिस्टोफ सेलियरस को दिया जाता है। मतलब कि तीन भागों में ये जो इतिहास बांटा गया वो क्रिस्टोफ सेलियरस द्वारा बांटा गया। प्राचीन भारत, अब प्राचीन भारत में प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत। प्राचीन भारतीय इतिहास के विषय में जानकारी मुख्यतः चार स्रोतों से प्राप्त होती है: धर्म ग्रंथ, ऐतिहासिक ग्रंथ, विदेशियों का विवरण और पुरातत्व संबंधी साक्ष्य। धर्म ग्रंथ एवं ऐतिहासिक ग्रंथ से मिलने वाली महत्वपूर्ण जानकारी। भारत का सर्वप्राचीन धर्म ग्रंथ ved है। तो ved जो है वो सबसे प्राचीन ग्रंथ है भारत के, जिसके संकलनकर्ता महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है। ved वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम मतलब पूरी पृथ्वी पूरी पृथ्वी में कैसा हो, अच्छा हो, अच्छाई हो। तो वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं वेद। भारतीय परंपरा वेदों को नित्य एवं अपौरुषेय मानती है। अपौरुषेय मतलब वो ये माना जाता है कि जो वेद हैं वो पुरुषों द्वारा नहीं लिखे गए हैं, वो ईश्वर द्वारा प्रदत्त हैं। वेद चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन चारों वेदों को संहिता कहते हैं। तो संहिता किसे कहते हैं? इन चारों वेदों को। ऋग्वेद ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहते हैं। ऋचाएं, ऋचाएं मतलब श्लोक। इसमें दस मंडल हैं। किसमें? ऋग्वेद में दस मंडल हैं, दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं, वालखिल्य पाठ के ग्यारह सूक्तों सहित एवं दस हजार पाँच सौ बासठ इसमें ऋचाएं हैं। जो श्लोक हैं वो दस हजार चार सौ बासठ इसमें से हैं। इस वेद की ऋचाओं के पढ़ने वाले ऋषि को होत्र कहते हैं। इस वेद में, वेद से आर्य के मतलब जो आर्य थे उनके राजनीतिक प्रणाली, इतिहास एवं ईश्वर की महिमा के बारे में जानकारी मिलती है। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल, चूंकि कितने मंडल में बांटा गया? दस मंडल में, तो दस का तीसरा मंडल, तो तीसरा मंडल जो है वो सूर्यदेव यानी कि जो सूर्य हैं उनको समर्पित है, यानी सूर्यदेव यानी सावित्री को समर्पित है। और इसी में गायत्री मंत्र भी है। गायत्री मंत्र मतलब ये जो ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम जो ये है, ये किसमें है? गायत्री मंत्र जो है ये भी तीसरे मंडल से लिया गया है। इसके नौवें मंडल में सोम का उल्लेख किया गया है और सोम एक पौधा होता था जिसका रस निकाला जाता था। इसके आठवें मंडल की हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहते हैं। तो सीधे आठवें मंडल में हस्तलिखित ऋचाएं जो हैं उनको खिल कहा जाता है। चतुर्वर्णीय समाज की संकल्पना यानी चार वर्ण, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये दसवें मंडल में मिलता है और दसवें मंडल में एक पुरुष सूक्त है, वहां पर इनका वर्ण वर्णन किया गया है, जिसमें कहा गया है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र जो हैं वो क्रमशः ब्राह्मण ब्रह्मा के मुख से, क्षत्रिय भुजाओं से, वैश्य जंघाओं से और जो शूद्र हैं वो चरणों से उत्पन्न हुए हैं। ऋग्वेद के कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अधन्य शब्द का संबंध गाय से है। अधन्य आगे हम देखेंगे, अधन्य मतलब होता है न मारे जाने योग्य, तो गाय को न मारे जाने योग्य माना जाता रहा है। धर्मसूत्र चार प्रमुख जातियों की स्थितियों, व्यवसायों, दायित्वों, कर्तव्यों तथा विशिष्टाधिकारों से में स्पष्ट विभेद करते हैं। अब धर्मसूत्र क्या है? धर्मसूत्र भी जो है वो इसी हिंदू धर्म के जो शास्त्र हैं उनसे ही संबंधित हैं और इनमें प्रत्येक जाति का क्या काम होगा इसका वर्णन मुख्यतः किया गया है। तो उनके व्यवसायों, दायित्वों और कर्मों का उल्लेख धर्मसूत्र में किया गया है।
ईसा पूर्व एवं ईसवी, ईसा पूर्व जब ईसा पैदा हुए उसके पूर्व और ईसा के बाद, इसका जो माप है उसके लिए यहाँ पर बताया गया है कि वर्तमान में प्रचलित जो ग्रेगोरियन कैलेंडर, हम जो अंग्रेजी कैलेंडर यूज कर रहे हैं, ये ग्रेगोरियन द्वारा बनाया गया कैलेंडर है, इसलिए इसको ग्रेगोरियन कैलेंडर कहते हैं। ईसाई कैलेंडर, जूनियर कैलेंडर जो है ये, तो इसमें ईसाई धर्मगुरु ईसा मसीह के जन्म से इसका वो किया गया कि ये जन्म है, और उससे पहले का जो काल है उसको हम बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट, यानी कि ईसा के जन्म के पहले की घटनाएँ मानते हैं। ईसा पूर्व में वर्षों की गिनती उल्टा होती है, उल्टा होती है, जैसे कि महात्मा बुद्ध है तो महात्मा बुद्ध का जो जन्म है वो पाँच ईसा पूर्व हुआ, मतलब कि ईसा के जन्म के पाँच वर्ष पहले बुद्ध का जन्म हुआ था। इस प्रकार से, और उसके बाद उनकी मृत्यु होगी, तो जैसे मृत्यु का काल अगर उनका चार सौ तिरासी है तो देखिए जन्म कब हुआ पाँच सौ तिरसठ में, लेकिन मृत्यु चार सौ तिरासी में हुई, तो उल्टा क्रम में ये इस प्रकार से चलेगा। ईसा मसीह के बाद का जो टाइम है उसे एडी से जाना जाता है, जिसे हम ईसवी सन कहते हैं। एडी का अर्थ यहाँ होता है एनो डोमिनी, अर्थात ईसा के जन्म के बाद। वामनावतार में तीन पगों के आख्यान का प्राचीनतम स्रोत ऋग्वेद है। वामनावतार का मतलब है कि वामन, जो आप क्रम में पढ़ेंगे, दशावतार जो हैं, जो विष्णु के दस अवतार माने गए हैं, उनमें से जो एक वामन अवतार है, वामन अवतार जिसने तीन पगों में पूरी पृथ्वी, दो पगों में ही पूरी पृथ्वी को माप दिया था, और तीसरा पग रखने के लिए उन्होंने उस व्यक्ति को ही चुना था, जो व्यक्ति जिसने मतलब उनको कहा था कि हम तीन पग तुमको धरती देते हैं। तो वो जो है इसका व्याख्यान किसमें, ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में इंद्र के लिए 250 तथा अग्नि के लिए 200 ऋचाओं की रचना की गई है। तो ऋचाएँ जो हैं थी, श्लोक थे, उनको 250 इंद्र को और अग्नि को 200 ऋचाएँ समर्पित हैं। प्राचीन इतिहास के साधन के रूप में वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद शतपथ ब्राह्मण का स्थान है। तो अगर ऋग्वेद के बाद जो है ऐतिहासिक दृष्टि से शतपथ ब्राह्मण, जो ब्राह्मण है शतपथ, इसका ज़्यादा महत्व है। दूसरा वेद है अपना यजुर्वेद। सास्वर पाठ के लिए मंत्रों तथा बलि के समय अनुपालन के लिए नियमों का संकलन यजुर्वेद कहलाता है। इसके पाठकर्ता को अध्वर्यु कहते हैं।
यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों एवं विधि विधानों का संकलन मिलता है। इसमें बलिदान विधि का वर्णन मिलता है। यह एक ऐसा वेद है जो गद्य पद्य दोनों में है। तो अगर प्रश्न पूछता है कि गद्य पद्य दोनों में कौन सा वेद है तो यजुर्वेद है। सामवेद, साम का शाब्दिक अर्थ है गान। इस वेद में मुख्यतः यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाली ऋचाओं मतलब मंत्रों का संकलन है। इसके पाठकर्ता को उद्रात कहते हैं। तो हमने देखा कि ऋग्वेद को होत्र कहते हैं और जो यजुर्वेद को गाने वाले हैं उनको अथर्वी कहते हैं और सामवेद को गान जो गाते हैं या सामवेद की ऋचाओं का जो उच्चारण करते हैं उनको उद्रात्र कहते हैं। इसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। वैसे सामवेद जो है इसमें 1875 ऋचाएं हैं और इसमें से 75 छोड़ के जो 1800 बाकी जो ऋचाएं हैं वो ऋग्वेद से ही हैं, इसलिए इसका संकलन जो है वो ऋग्वेद पर आधारित है। इसे भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। अधिकांशतः प्रश्न पूछता है भारतीय संगीत का जनक कौन है? सामवेद है। यजुर्वेद तथा सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिलता है। अथर्ववेद, अथर्वा ऋषि द्वारा रचित इस वेद में कुल 731 मंत्र तथा लगभग 6000 पद्य हैं। इसके कुछ मंत्र ऋग्वैदिक मंत्रों से भी प्राचीनतर हैं, मतलब उससे ऋग्वैदिक मंत्रों से भी कुछ मंत्र इसके ज़्यादा प्राचीन हैं। अथर्ववेद कन्याओं के जन्म की निंदा करता है। ऐतिहासिक दृष्टि से अथर्ववेद का महत्व इस बात में है कि इसमें सामान्य मनुष्यों के विचारों तथा अंधविश्वासों का विवरण मिलता है। पृथ्वी सूक्त अथर्ववेद का प्रति, प्रतिनिधि सूक्त माना जाता है। इसमें मानव जीवन के सभी पक्षों, ग्रह निर्माण, कृषि की उन्नति, व्यापारिक मार्गों का गहन खोज, रोग निवारण, समन्वय, विवाह तथा प्रणय गीतों, राजभक्ति, राजा का चुनाव, बहुत से वनस्पतियों एवं औषधियों, साप वशीकरण, प्रायश्चित, मातृभूमि, महात्म आदि का विवरण इसमें से मिलता है। कुछ मंत्रों में जादू टोना का भी वर्णन इसमें से किया गया है और ये सीधे प्रश्न पूछता है कि तंत्र मंत्र, जादू टोना या फिर जो भी औषधियों का वर्णन किस वेद में किया गया है। यहाँ पर पुराण और संबंधित वंश दिए हैं, तो विष्णु पुराण किससे संबंधित है? मौर्य वंश से। अब देखिए ये जो पुराण है तो पुराण भी ये हिंदू धर्म ग्रंथों का ही एक पार्ट है, तो जिसमें विष्णु पुराण जो है वो मौर्य वंश से संबंधित है, मत्स्य पुराण जो है वो आंध्र सातवाहन से संबंधित है और वायु पुराण जो है वो गुप्त वंश से संबंधित है।
अथर्ववेद में परीक्षित और कुरुओं का परीक्षित को कुरुओं का राजा कहा गया है तथा कुरु देश की समृद्धि का अच्छा चित्रण इसमें मिलता है। इसमें सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। जिस प्रकार से अभी लोकसभा और राज्यसभा है, उसी प्रकार से सभा और समितियाँ भी थी उस समय जो कि लोगों का प्रतिनिधित्व करती थी। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद एवं सबसे बाद का वेद अथर्ववेद है। वेदों की भली भांति समझने, वेदों को भली भांति समझने के लिए छह वेदांगों की रचना की गई है, जिसमें शिक्षा, ज्योतिष, कल्प, व्याकरण, निरुक्त तथा छंद है। तो इनके माध्यम से हम वेदों को भली भांति समझ सकते हैं। भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद्ध विवरण पुराणों में मिलता है। इसके रचयिता लोमहर्ष अथवा उनके पुत्र उग्रश्रवा माने जाते हैं। इनकी संख्या 18 है, मतलब कि जो पुराण है उनकी संख्या कितनी है? 18 है, जिसमें केवल पाँच मत्स्य, वायु, विष्णु, ब्राह्मण एवं भागवत में ही राजाओं की वंशावलियाँ पाई जाती हैं। पुराणों में मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रामाणिक माना जाता है। अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं। स्त्रियाँ तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी, वे भी पुराण सुन सकते थे। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे। स्त्री की सर्वाधिक गिरी हुई स्थिति मैत्रायणी संहिता। अब ये संहिता है मैत्रायणी, तो मैत्रायणी संहिता में स्त्रियों की सबसे गिरी हुई स्थिति का वर्णन है या वो उसमें की स्थितियों वहाँ से प्राप्त होती है, जिसमें जुआ और शराब, जिस प्रकार से जुआ और शराब बुरी चीजें हैं, इसी प्रकार से स्त्री को भी पुरुष का तीसरा दोष माना गया है मैत्रायणी संहिता में। शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी कहा गया है कि पुरुष का आधा भाग स्त्री है। जाबालोपनिषद मतलब कि जाबाल उपनिषद में चारों आश्रमों का वर्णन मिलता है। चारों आश्रमों जैसे कि हम शिक्षा प्राप्त करते हैं तो ब्रह्मचर्य हो गया, फिर इसके बाद में अगर हम दूसरी स्थिति में आते हैं गृहस्थ हो गया, तो ये जो चार आश्रम है इन चारों आश्रमों का वर्णन जाबाल उपनिषद में किया गया है। स्मृतियों में सबसे प्राचीन एवं प्रामाणिक मनुस्मृति मानी जाती है। यह शुंग काल का मानक ग्रंथ है। नारद स्मृति गुप्त युग के विषय में जानकारी प्रदान करती है। तो स्मृतियां जो थी वो मानव के पूरे जीवन को कौन सा व्यक्ति क्या काम करेगा, इन सारी चीजों के लिए स्मृतियां बनी थी। जातक में बुद्ध की पूर्व जन्म की कहानी वर्णित है। हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कथा वस्तु है, जिसमें महात्मा बुद्ध का जीवन चरित्र अनेक कथानकों के साथ वर्णित है।
जैन साहित्य को आगम कहा जाता है, जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कल्पसूत्र से ज्ञात होता है। जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में महावीर के जीवन कृत्यों तथा अन्य समकालिकों के साथ उनके संबंधों का विवरण मिलता है। अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य यानी कौटिल्य या विष्णुगुप्त हैं। यह पंद्रह अधिकरणों एवं 180 प्रकरणों में विभाजित है। इससे मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है और इसके अनुवादक साम शास्त्री माने जाते हैं। संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं का क्रमबद्ध लिखने का सर्वप्रथम प्रयास कल्हण द्वारा किया गया है। मतलब संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं का क्रमबद्ध लेखन का जो प्रमाण है वो कल्हण द्वारा लिखी राज तरंगिणी में से मिलता है और राज तरंगिणी में से आठ तरंग हैं, जिसका संबंध कश्मीर के इतिहास से है। अर्थात कश्मीर में जो राजा हुए उनकी क्रमबद्ध विवरण इसमें राजतरंगिणी में मिलता है, जो कि कल्हण द्वारा लिखी गई है। अरबों की सिद्ध सिंध विजय का वृत्तांत चचनामा लेखक अली अहमद में सुरक्षित है। अष्टाध्यायी संस्कृत भाषा का एक ग्रंथ है, संस्कृत भाषा के व्याकरण की प्रथम पुस्तक है। अष्टाध्यायी इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें आठ अध्याय हैं और ये पाणिनि द्वारा लिखी गई है। इससे बौद्ध इसमें जो है वो इससे मौर्य के पहले का जो इतिहास है है ना, यानी कि बौद्ध काल का या फिर इसके पहले का, तो मौर्य के पहले का इतिहास तथा मौर्य युगीन राजनीतिक अवस्था की जानकारी भी इसमें मिलती है। कात्यायन की गार्गी संहिता एक ज्योतिष ग्रंथ है, फिर भी इसमें भारत पर होने वाले यमन आक्रमण का उल्लेख मिलता है। पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे। इनके महाभाष्य से शुंगों के इतिहास के विषय में जानकारी मिलती है। तो पतंजलि जो थे वो पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे, उनके समकालीन थे। और ये जो महाभाष्य है, महाभाष्य जो पाणिनि थे, पाणिनि की अष्टाध्यायी जो किताब थी उसी का ट्रांसलेशन जो किया गया है वो पतंजलि द्वारा किया गया है, जिसे महाभाष्य के नाम से जाना जाता है। विदेशी यात्रियों से मिलने वाली प्रमुख जानकारियां, तो हम स्रोत पढ़ रहे हैं तो स्रोत में जो विदेशी लोग हैं उनसे जो जानकारियां मिलती हैं वो भी भारतीय इतिहास जानने का स्रोत हैं। तो इसमें से हम पहले देखते हैं यूनानी रोमन लेखक, यूनान और रोमन के जो लेखक हैं, रोम के जो लेखक हैं वो कौन है। पहला है टीसीएस, यह ईरानी राजवैद्य था। भारत के संबंध में इसका विवरण आश्चर्यजनक कहानियों से परिपूर्ण होने के कारण अविश्वसनीय है। दूसरा हेरोडोटस, इसे इतिहास का पिता कहा जाता है। इसने अपनी पुस्तक हे, हिस्टोरिका में पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व के भारत फारस, भारत फारस, फारस मतलब ईरान के संबंध का वर्णन किया है, परंतु इसका विवरण भी अनुश्रुतियों एवं अफवाहों पर आधारित है। सिकंदर के साथ आने वाले लेखकों में नियार्कस, आनेसिक्रेटस तथा अरिस्टोबुलस के विवरण अधिक प्रमाणित एवं विश्वसनीय माने जाते हैं।
मेगस्थनीज, यह सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था। इसने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्ययुगीन समाज एवं संस्कृति के विषय में लिखा है। डाइमेकस, यह सीरियन नरेश अंटियोकस का राजदूत था जो बिंदुसार के राज दरबार में आया था। इसका विवरण भी मौर्ययुगीन है या फिर मौर्य युग से संबंधित है। डायोनिशियस, यह मिस्र नरेश टॉलमी फिलाडेल्फस का राजदूत था जो अशोक के दरबार में आया था। टॉलमी, इसने दूसरी शताब्दी में भारत का भूगोल नामक पुस्तक लिखी थी। भारत का भूगोल नामक पुस्तक किसने लिखी? टॉलमी ने। प्लीनी, इसने प्रथम शताब्दी में नेचुरल history नामक पुस्तक लिखी। इसमें भारतीय पशुओं, पेड़ पौधों, खनिज पदार्थों आदि के बारे में विवरण मिलता है। Periplus of the Erythraean Sea, इस पुस्तक के लेखक के बारे में जानकारी नहीं है। यह करीब आठ अस्सी ईसा में हिंद महासागर की यात्रा पर आया था। ये लेखक, इसने जो वर्णन किया है वो यहाँ जो दक्षिण भारत में कुछ व्यापार होता था उसका वर्णन इसने किया है। चीनी लेखक में नंबर पहला है फाहियान। यह चीनी यात्री गुप्त नरेश चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। इसने अपने विवरण में मध्य प्रदेश के समाज एवं संस्कृति के बारे में वर्णन किया है। इसने मध्य प्रदेश की जनता को सुखी एवं समृद्ध बताया है। ये चौदह वर्षों तक भारत में रहा। दूसरा संयुगन, यह 518 ईस्वी में भारत आया था। इसने अपने तीन वर्षों की यात्रा में बौद्ध धर्म की प्राप्तियाँ एकत्रित की। ह्वेनसांग, ह्वेनसांग यह हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। ह्वेनसांग छह सौ उनतीस ईसा में चीन में भारतवर्ष चीन से ये भारतवर्ष के लिए प्रस्थान किया और लगभग एक वर्ष की यात्रा के बाद सर्वप्रथम ये भारतीय राज्य कपिसा पहुंचा। भारत में पंद्रह वर्ष तक ठहरकर 645 ईसा में ये चीन वापस लौट गया। वह बिहार में नालंदा जिला में स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने तथा भारत से बौद्ध ग्रंथों को एकत्र कर ले जाने के लिए आया था। इसका भ्रमण वृत्तांत शी यू की नामक प्रसिद्ध पुस्तक में मिलता है। इसमें एक सौ अड़तीस देशों का विवरण मिलता है। इसने हर्षकालीन समाज, धर्म तथा राजनीति के बारे में वर्णन किया है। इसके अनुसार सिंध का राजा शूद्र था। ह्वेनसांग ने बुद्ध की प्रतिमा के लिए प्रतिमा के साथ साथ में सूर्य और शिव की प्रतिमाओं में भी पूजन किया था। ह्वेनसांग के अध्ययन के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। यह विश्वविद्यालय बौद्ध दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। इत्सिंग यह सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया। इसने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा अपने समय के भारत का वर्णन किया है।
तीसरे क्रम में है अरबी लेखक। पहला है अलबरूनी। यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। अरबी में लिखी गई उसकी कृति किताबुल हिंद या तहकीक हिंद, जिसको हिंदी में कहते हैं भारत की खोज, आज भी इतिहासकारों के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जो धर्म और दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, कीमिया, रीति रिवाजों तथा प्रथाओं, सामाजिक जीवन, भार तौल तथा मापन विधियों, चित्रकला, कानून, मापतंत्र, विज्ञान और विष, आदि विषयों पर आधारित है। इसमें से 80 अध्यायों में इसको विभाजित किया गया है। इसमें राजपूतकालीन समाज, धर्म, रीति रिवाज, राजनीति आदि पर सुंदर प्रकाश डाला गया है। इब्न बतूता, इसके अनुसार अरबी भाषा में लिखा गया उसका वृत्तांत जो है रेहला, तो रेहला इब्न बतूता के द्वारा लिखा गया है। चौदहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विषय में बहुत ही प्रचुर तथा सबसे रोचक जानकारियां रेहला से ही प्राप्त होती हैं। 1333 ईसा में ये दिल्ली पहुंचा था। कौन? इब्न बतूता। और इसकी विद्वता को देखते हुए सुल्तान मुहम्मद बिन तुगलक ने इसको दिल्ली का काजी यानी दिल्ली का न्यायाधीश नियुक्त किया था। जो अन्य लेखक हैं तो उनमें से हैं तारानाथ। यह एक तिब्बती लेखक था। इसने कंग्यूर और तंग्यूर नामक ग्रंथ की रचना की। इनसे भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। मार्को पोलो, यह तेरहवीं शताब्दी के अंत में पांड्य देश की यात्रा पर आया था। इसका विवरण पांड्य इतिहास के अध्ययन के लिए उपयोगी माना जाता है।